हेलो एवरीवन, आज है 20 अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Tata Group के बारे में। देखिए, Tata Group की कई सारी कंपनियां हैं और आज अगर हम देखें तो एक दो कंपनियों को छोड़कर सभी कंपनियों के शेयर में भयंकर गिरावट है। चाहे वो टाटा स्टील हो, टाटा मेटालिक हो, चाहे वो टाटा मोटर्स हो, चा, चाहे वो टाटा पावर हो, टाटा केमिकल हो, टाइटन से लेकर टाटा कॉफ़ी से लेकर इंडियन होटल्स तक के शेयर में हमें गिरावट देखने को मिली है। बस गिरावट उतनी ज़्यादा नहीं थी वो एक टाटा एलेक्सी में, लेकिन कोई उतना ज़्यादा प्रॉफिट भी नहीं था। लेकिन और एक और है टाटा कंज्यूमर में भी कोई गिरावट नहीं थी आज के दिन में, और ना ही उतनी बड़ी गिरावट टाटा कम्युनिकेशन में थी और ना ही उतनी बड़ी गिरावट टीसीएस में देखने को मिल रही थी। उसके अलावा बाकी जितने भी शेयर्स है, गिरावट आज के दिन में काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिली है। वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आखिर गिरावट क्यों आई है और कौन से शेयर्स Tata Group के लॉन्ग टर्म के लिए बेहतर हैं। तो वीडियो को शुरू करो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए, पूरे ग्लोबल मार्केट में अगर देखा जाए तो भैया मुनाफा वसूली का दौर है, प्रेशर कहीं ना कहीं देखने को मिल रहा है। कई सारी चीज़ें हैं जो प्रेशर डाल रही है और कहीं ना कहीं एक पैनिक जो है वो मार्केट में देखने को मिल रहा है। लेकिन एक चीज़ समझनी होगी कि मार्केट में जब भी पैनिक आता है, मार्केट जब भी टूटता है, याद रखिए वो हमेशा एक मौका होता है खरीदारी का। पिछले साल जब कोरोना आया था, हम सबने देखा कि किस तरीके से भैया मार्केट में एक बहुत बड़ा पैनिक फैला, लेकिन उसके बाद की जो रफ्तार है वो अपने आप में एक अलग कहानी बयां करता है। और इतना ही नहीं, बीच में भी एक गिरावट हमें देखने को मिली थी कोरोना की जब सेकंड वेव आई थी, जिसकी वजह से एक बार फिर से मार्केट टूटा था, लेकिन कोई उतनी बड़ी गिरावट नहीं थी, पहली वाली जितनी बड़ी तो नहीं थी, लेकिन फिर भी एक गिरावट थी वो। और वहाँ पर भी जो लोग अपनी पोजीशन होल्ड करके बैठे हैं उनका भैया पैसा तो बना ही है। अब बात करते हैं कि आज के दिन में देखिए, पहली चीज़ एक पैनिक काम करता है, जहां चौतरफा गिरावट देखने को मिलती है, तो जो रिटेल इन्वेस्टर्स होते हैं या फिर जो छोटे इन्वेस्टर्स होते हैं या फिर और कोई भी हो, वो डेफिनेटली एक वक्त के लिए ये सोचता है कि भैया मुझे इतना प्रॉफिट हो रहा है, बेहतर है कि मैं इस प्रॉफिट को ले लूँ और निकल जाऊँ। तो एक जो चीज़ है कि अगर चौतरफा जब बिकवाली के सौदे लगना शुरू होते हैं तो मार्केट टूटता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है।
आज तो भैया पूरा मेटल शेयर जो था वो टूट रहा था, जिसका मैंने वीडियो बनाया है, आज ही बनाया है, आप चाहे तो उसको भी चेक कर सकते हैं। उसमें टाटा स्टील का भी मैंने जिक्र किया था। देखिए टाटा स्टील मेरे हिसाब से मैं Tata Group में टाटा स्टील ऑलरेडी बहुत ऊपर निकल चुका है, तो अभी के लिए मैं यहाँ पर हाथ डालना पसंद नहीं करूँगा। और एक और चीज़ है भैया, जो मेटल वाला जो सेक्टर है वो काफ़ी ज़्यादा इसके ऊपर इफेक्ट पड़ता है ग्लोबल जो चीज़ें होती है उसको लेकर, तो इसीलिए मेटल से मैं हमेशा कहता हूँ कि भैया अगर आपको सस्ता मिल रहा है, फंडामेंटली स्ट्रांग है, तो आप वहाँ पर हाथ डाल सकते हो, वरना वरना शेयर को अवॉइड करेंगे तो ज़्यादा फायदे में रहेंगे। टाटा मेटेलिक भी वही चीज़ है यहाँ पर, आप देखिए एक हज़ार एक सौ छत्तीस रुपये का शेयर है और एक्चुअली ये देखिए एक साल में बहुत ज़्यादा दौड़ चुके वाले शेयर है ये, 105% का ग्रोथ है। टाटा स्टील में भी देखा जाए तो पिछले एक साल में 218% का ग्रोथ है। तो जाहिर सी बात है इतना दौड़ने के बाद एक प्रॉफिट बुकिंग आती है और ये वही है, और इसीलिए मैं अभी कहूँगा कि अभी के लिए इससे दूर रहे। लेकिन टाटा मोटर्स डेफिनेटली अच्छा शेयर है, 280 रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है और पिछले एक साल में देखें तो इसने भी 132% का ग्रोथ दिया है। और इतना ही नहीं, 280 का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पर देखने को मिलता भी है। लेकिन फिर भी अभी मार्केट देखे काफ़ी बुलिश तो नहीं है, ठीक है, बेरिश मार्केट नज़र आता है। और ऐसे में मेरे हिसाब से पैसा जो है उसको भैया बचा के रखिएगा, ताकि जब मार्केट दोबारा रिकवर की तरफ दौड़ना शुरू करे तब आप थोड़ी और क्वांटिटी को ऐड कर पाए। देखिए टाटा मोटर्स अगर 280 रुपये का जो इसका अच्छा सपोर्ट है, अगर उसको मैनेज नहीं कर पाएगा तो याद रखिए 260 रुपये तक के भी लक्ष्य देखने को मिल सकते हैं और 260 रुपये का भी एक सपोर्ट नज़र आता है, तो उसको आप यहाँ पर ध्यान में ले सकते हैं। अभी जल्दबाजी मत करिए, अगेन मैं कह रहा हूँ मार्केट जब इतना पेन में हो ना तब कभी भी शक्तिमान बन के भैया उल्टी दिशा में दौड़ना नहीं चाहिए। बेटर है कि अभी वेट एंड वॉच का सिलसिला अपनाइए, लेकिन लेकिन खरीदारी करी है तो भैया टाटा मोटर्स बेचने की ज़रूरत भी नहीं है, डेफिनेटली तेज़ी देखने को मिलेगी यहाँ पर भी। टाटा पावर भी आज 3% की गिरावट लेकर बैठा है। मेरा फेवरेट शेयर है ये, एक सौ छब्बीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। एक महीने में, एक साल में देखें तो 105% का ग्रोथ है। जब भी ये टूटा है उससे बड़ी रफ्तार से इसने तेज़ी दिखाई है, जब भी टूटा है उससे ज़्यादा रफ्तार से तेज़ी दिखाई है। अभी गिरावट का दौर है, लेकिन तेज़ी के लिए दौड़ना जल्दी शुरू करेगा। टाटा केमिकल बेहतरीन शेयर है ये, यहाँ पर भी आपको आज के दिन में गिरावट नज़र आई है, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि टाटा केमिकल लॉन्ग टर्म के लिए एक बेहतर शेयर होगा, खास करके तब जब हम इलेक्ट्रिक कार का भैया एक रिवॉल्यूशन देखेंगे। क्योंकि देखिए जो बैटरी इस्तेमाल होगी इलेक्ट्रिक गाड़ियों में वो टाटा केमिकल की होने वाली है, टाटा मोटर्स में और जेएलआर में। ऑलरेडी दो बड़े क्लाइंट्स इनको मिल चुके हैं अभी से, ठीक है। टाटा मोटर्स के साथ भैया वो इंडियन पेनिट्रेशन की तरफ आगे बढ़ेंगे और जेएलआर से भैया वो ग्लोबली पेनिट्रेट करना शुरू करेंगे। और टाटा केमिकल की मैं बात करूँ तो भैया डेफिनेटली कंपनी स्ट्रांग है, मजबूत है, इसमें कोई शक नहीं है।
गिरावट आ रही है और थोड़ी और गिरावट आपको देखने को मिल सकती है। अभी के लिए मेरे हिसाब से वेट एंड वॉच का सिलसिला अपनाना चाहिए जब तक एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नहीं बनता। टाइटन भैया बेहतरीन शेयर है ये, अभी सपोर्ट देखिए आज इसमें गिरावट उतनी ज़्यादा नहीं है, है ही नहीं कह सकते हम। एक हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है और मेरे हिसाब से दिवाली तक कहा जा सकता है कि हाँ एक अच्छी खासी रैली की आप उम्मीद कर सकते हैं। लेकिन अगेन मैं कहूँगा उसके बाद एक प्रॉफिट बुकिंग भी आपको देखने को मिलेगी। अच्छी कंपनी, बेहतरीन कंपनी है, कोई शक नहीं है इसमें, लेकिन एक प्रॉफिट बुकिंग आपको नजर आ सकती है। यहाँ पर टाइटन खरीदारी करी है तो बने रह सकते हैं। फ्रेश बाइंग मेरे हिसाब से अभी नहीं करनी चाहिए, बहुत महंगा हो चुका है ये शेयर। और अगर आपको ये अभी यहाँ से 10-12% की गिरावट पे मिलता है तो डेफिनेटली खरीदारी के मौके बनेंगे। एक और है टाटा कॉफ़ी करके है ये, 5% की गिरावट यहाँ पर भी नज़र आती है और इसने भी पिछले एक साल में भैया 64% का ग्रोथ दिखा चुका है। बढ़िया रफ्तार थी, 235 तक पहुंचा, बहुत बड़ी गिरावट यहाँ पर देखने को मिली है। और देखिए मैं तब तक खरीदने की सलाह यहाँ पर नहीं दूंगा जब तक ये एक तरफा गिरावट रुकती नहीं है। स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जब तक नहीं मिलता तब तक भैया बने रहिए यहाँ पर। उसके बाद है इंडियन होटल्स, जो हम ताज होटल की बात करते हैं तो ये सब इसी के अंदर आते हैं। और जिस तरीके से हम रिवेंज टूरिज्म की भी बात करते हैं कि जो लंबे समय से अपने घर में बैठे हुए हैं वो डेफिनेटली मौका मिलते ही निकल अब बाहर निकल पड़ेंगे। लेकिन आप देखिए अभी गिरावट का दौर है, ठीक है, और ये लगातार टूट रहा है। जब शेयर इस तरीके का फॉर्मेशन ले रहा हो तब एकदम से यहाँ पर जंप नहीं करना चाहिए। खरीदारी का मौका तब होता है जब वो कूल डाउन हो रहा हो, जब जब वो सेटल हो रहा हो, तो तब खरीदारी के मौके यहाँ पर बनेंगे। एक और है टा टी सी एस, भैया बेहतरीन शेयर है। देखो इसके तो I T में भैया दिग्गज कंपनी है ये, सबसे बड़ी I T company है इंडिया की। तीन हज़ार पाँच सौ साठ रुपये का शेयर है। आप इसको जब भी देखोगे ये आपको महंगा ही लगेगा, महंगा ही मिलेगा, याद रखिए। लेकिन एक चीज़ यहाँ पर ये भी है कि जब भी बड़ी रफ्तार आती है तो याद रखिए नीचे की तरफ ये टूटता है। पंद्रह बीस मतलब पंद्रह बारह पंद्रह परसेंट की गिरावट आती है और वो मौका होता है बाइंग का, क्योंकि दोबारा तेज़ी दिखा देगा। फिर बारह परसेंट की फिर बारह पंद्रह परसेंट की गिरावट, फिर तेज़ी, फिर गिरावट, फिर तेज़ी। अभी देखिए ये थोड़ा बहुत कूल डाउन हो सकता है आने वाले समय में, और अगर कूल डाउन होता है आपको तीन हज़ार या इकतीस सौ के आसपास मिलता है तो खरीदारी के मौके यहाँ पर बनने वाले हैं। एक और शेयर है टाटा कम्युनिकेशन, एक हज़ार तीन सौ पचानवे रुपये का शेयर है। झुनझुनवाला की बहुत बड़ी हिस्सेदारी यहाँ पर ज़रूर नज़र आती है, लेकिन कूल डाउन ये भी हो रहा है। अभी के लिए मैं कहूँगा कि मुझे बहुत महंगा लग रहा है, मैं अभी यहाँ पर हाथ नहीं डालूंगा, मैं वेट करूंगा और नीचे की तरफ इसके आने के, अगर नहीं भी मिलेगा तो भैया और भी कई सारे टाटा के शेयर है, ये इकलौता नहीं है।
एक और है टी टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट, ये मुझे दूसरा एच यू एल लगता है और पिछले एक साल से मैं कह रहा हूँ कि यहाँ पर खरीदारी के मौके हैं और इस मौके को गवाइएगा मत, मैं एक साल से कह रहा हूँ। देखिए अच्छी खासी तेज़ी यहाँ पर देखने को मिल रही है और मैंने हमेशा से कहा है कि ये दूसरा हिंदुस्तान यूनिलीवर बन सकता है, इतना पोटेंशियल तो है इसमें। और जिस तरीके से टाटा आने वाले समय में डिजिटली भैया बहुत बेहतर कर रहा है, कर सकता है, तो ऐसे में इन कंपनियों का फ़ायदा भी वहाँ पर ज़रूर है। अब आखिरी शेयर है टाटा एलेक्सी, बेहतरीन शेयर है, चार हज़ार सात सौ छब्बीस रुपये का शेयर है। जब भी ये लगता है कि ये बहुत महंगा हो चुका है, ये उससे ज़्यादा ऊपर निकल जाता है, लेकिन ये अपने ऑल टाइम हाइस पर बैठा हुआ है। टाटा एलेक्सी अपने ऑल टाइम हाइस पर बैठा है और अब मुझे यहाँ पर भैया डर लगता है, मैं फ्रैंकली बता रहा हूँ, मुझे यहाँ पर डर लगता है क्योंकि आप खुद देखिए पिछले साल कोरोना तक ये शेयर था भैया पाँच सौ अस्सी रुपये का शेयर था, ये पाँच सौ अस्सी रुपये का शेयर था और अभी पाँच हज़ार रुपये तक पहुँचने की, की कगार पर है। तो मेरे हिसाब से बहुत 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 ऊपर निकल चुका है टाटा एलेक्सी। अब मैं खरीदने की सलाह नहीं दूंगा और अगेन मैं कह रहा हूँ जितने भी शेयर्स हैं जिस और एक तरफा गिरावट देखने को मिली है पिछले कुछ दिनों में, तो पहले ये गिरावट जो है उसका रुकना ज़रूरी है। तो जल्दबाजी अभी मत करिए क्योंकि टाटा के सभी शेयर्स अगर देखें तो भैया बहुत हाई प्राइस पर ट्रेड कर रहे हैं। हालांकि बेहतरीन शेयर है, बेचने की मैं सलाह नहीं दे रहा हूँ, खरीदारी की है तो बने रहिए, लेकिन फ्रेश बाइंग के लिए मेरे हिसाब से थोड़ा बहुत कूल डाउन होना इनका ज़रूरी है। और जिस प्राइस पर ट्रेड कर रहे हैं वहाँ से अगर आपको 10 से 12% की गिरावट पे मिल जाते हैं तो वहाँ से एक ख़रीदारी के मौके बनते हुए आपको नज़र आ सकते हैं। लॉन्ग टर्म के लिए डेफिनेटली बढ़िया रहेंगे ये सारे के सारे शेयर्स और नज़र रखिए इनके ऊपर। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Tata Group के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.